हाय एवरीवन, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। और मैं sarla intuitive tarot reader में फिर से एक रीडिंग लेकर आ गई हूँ। और इस रीडिंग का थीम है कि आपके अंदर कौन सा ख़्वाब पल रहा था जो अब जन्म लेने वाला है। ओके, और ये एक, एक स्ट्रांगली मुझे जैसे ईश्वर की तरफ से, एंजल्स की तरफ से, यूनिवर्स की तरफ से एक बहुत स्ट्रांगली ये चैनल मैसेज था मेरे लिए। ओके, और कि मुझे यहाँ पर देना था आप सभी को कि आपके अंदर अभी तक ऐसा क्या था जो पल रहा था, है ना। आ, मतलब आप अपने अंदर धीरे-धीरे किस चीज़ को आ, बढ़ा रहे थे, है ना। अपना माइंड, बॉडी, सोल में क्या था जो वो पल रहा था। एक ऐसा ख़्वाब जो धीरे-धीरे जैसे बच्चा है वो धीरे-धीरे जैसे उसके लिए अपने आप को प्रिपेयर कर रहा है, अपने आप को उस ख़्वाब के लिए तैयार कर रहा है, माइंड से, बॉडी से, हर तरीके से। यहाँ पर जैसे वो पूरा जैसे एक जो पल रहा था आपके अंदर, क्या आप अपने अंदर जो आपको भी पता नहीं है, ओके, आपको भी पता नहीं है कि आप अपने अंदर किन ख्वाहिशों को पाल रहे हो, क्या है ऐसा हिडन जो आपके अंदर अंदर ही अंदर वो जन्म अ, लेना चाहता था, लेकिन कब। तो यहाँ पर वही मैसेज है कि आपके अंदर जो भी पल रहा था, ठीक है, वो अब जन्म लेने वाला है। ओके, और ये टाइमलेस रीडिंग होगी, जनरल रीडिंग होगी, ओके, और पिक के कार्ड रीडिंग होगी। इसमें से आपको बिल्कुल एक कार्ड चूज करना है, कोई बात नहीं, नहीं कर पाते हो आप पूरी रीडिंग देखो, ठीक है। और जो मैसेज आपसे रेजोनेट हो जाते हैं, ठीक है, उन्हें रख लेना है, जो नहीं होते हैं उसे जाने देना। मैं अपनी हर वीडियोस में बोलती हूँ आपसे, ठीक है, आप अपनी सिचुएशन से मैसेज ले लिया करो, ओके। और इसका टाइम मैं अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर देती हूँ, वहाँ से आप देख लेना, ठीक है। उस पर सिर्फ क्लिक करोगे तो आप अपनी पाइल पर पहुँच सकते हो। और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए, मैंने अपना WhatsApp number description box में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख सकते हो, ओके। और इतना बड़ा वाला thank you बोलना चाहती हूँ, thank you, thank you so much video को लाइक करने के लिए, comments करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए। तो यहाँ पर मैं आपको पाइल बताना चाहती हूँ, ये है पाइल नंबर वन, ठीक है। ये पाइल नंबर वन है gratitude and thanks, pile number one. थोड़ा सा इसको ध्यान से देखोगे इस पाइल को तो बहुत जैसे इसमें है ना खुशी छुपी हुई है, न्यू बिगनिंग छुपी हुई है, अबंडेंस है यहाँ पर आपके ख्वाबों की, आपके सपनों की। यहाँ पर जैसे आप एक नई उड़ान भरने के लिए तैयार बैठे हो, ओके। ये है पाइल नंबर वन। इस पर अगर आपकी टिकरी है, निगाह है, ये आपको अट्रैक्ट कर रहा है अपनी तरफ, तो आप इसे अपनी पाइल बना सकते हो, okay. And pile number two है prayer and wishes. Pile number two, prayer and wishes.
ये भी पाइल अपने आप में बहुत ही अमेजिंग है। जैसे हम कहते हैं ना कि जो मेरा रीडिंग का थीम है कि शायद आपने अंदर एक आ, मतलब एक ख्वाहिश को पाला था, काफ़ी टाइम पहले पाला था, वो धीरे धीरे आपको पता ही नहीं कि वो कब बड़ी हो गई, ठीक है, कब वो अब वो इतनी बड़ी हो चुकी है, आ, वो जो पल रहा था अब वो इतना मतलब वो वो समय आ चुका है कि अब वो जन्म लेने वाला है। जो भी आपकी प्रेयर में थी, जो भी आपकी विश थी। पाइल नंबर टू, ओके, तो बिल्कुल आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हो, ठीक है, वीडियो को पॉज करके आप अपनी पाइल को फिर भी देख सकते हो। ओके, मैं यहाँ पर फिर बता देती हूँ, pile number one, pile number two. Okay, video को पॉज करके आप अपने पाइल को सिलेक्ट कर सकते हो। ओके, और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया करो आप सभी, प्लीज़ रिक्वेस्ट है आप सभी से, क्योंकि मैं अपना बहुत एफर्ट लगाती हूँ यहाँ पर, डेली वीडियोस आता है, डेली यूनिवर्स मुझे इतना पुश करते हैं हर चीज़ के लिए, मैं बता नहीं सकती। कहीं ना कहीं इसमें इसमें आपके फ्यूचर के लिए बहुत कुछ चीज़ें छिपी हुई हैं। ओके, ये मैं अपने लिए नहीं बोल रही हूँ, क्योंकि मुझे भी यहाँ पर बहुत अलग ही तरीके से तैयार किया गया है, मुझे भी नहीं पता था सब चीज़ें क्या होती, लेकिन आ, मतलब एक एक कहते हैं कि लाइफ पर्पस होता है, तो बिल्कुल यहाँ पर जो जितना एक दूसरे को पुश करेंगे उतना ही जल्दी आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ेंगे। ये मेरी नहीं, यूनिवर्स की आपकी तरफ से एक मैसेज है आपके लिए। ओके, तो जितना ज़्यादा आप लाइक करोगे उतनी ही एनर्जी को आप पिक कर पाओगे, उतने ही आप अपनी लाइफ में भी एफर्ट यहाँ पर लगा पाओगे। ओके, तो मैं रीडिंग स्टार्ट करती हूँ पाइल नंबर वन से। हाय पाइल नंबर वन, तो जिसने भी ये ग्रेटिट्यूड एंड thanks का कार्ड चूज़ करा है उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। और please pile number one video को लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर किया करो। ओके, और आपके अंदर कौन सा ख्वाब पल रहा था जो अब जन्म लेने वाला है? पाइल नंबर वन, आपको मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके ख्वाबों की मैं बात करूं यहाँ पर, तो आप है ना, सबसे बड़ा आपका ख्वाब क्या है? जिंदा दिली, है ना। जिंदा दिली मतलब यहाँ पर हमेशा खुश रहना, हमेशा हैप्पी रहना, मतलब चाहे कोई वजह हो या ना हो, लेकिन आपको एक जैसे एक ईश्वर की एक ऐसी कृपा है आपके ऊपर, ईश्वर का एक ऐसी आशीर्वाद आपके ऊपर बना हुआ है कि जो भी सिचुएशन होगी, जैसी भी सिचुएशन होगी, आप उस स्थिति में भी मुस्कुराते आप रहोगे। वो बात अलग है कि थोड़ी सिचुएशन में आप डगमगा गए हो, कभी आप एक टाइम पर आप शायद बहुत टूटे हो, बिखरे हो, लेकिन यूनिवर्स की तरफ से एक ऐसी और ईश्वर की तरफ से एक ऐसी ब्लेसिंग्स है आपके ऊपर कि जैसे कहते हैं ना कि किसी दुख में अपने एक समय के अनुसार आपकी डुबकी लगी है, लेकिन यूनिवर्स ने आपको तुरंत ऊपर की तरफ भी उठाया है यहाँ पर। क्यों? क्योंकि आपके ऊपर एक ऐसी कृपा है।
ठीक है, क्योंकि आपको दुख में रहना आपको शायद अच्छा नहीं रहता। हमेशा आपको मुस्कुराना, खिलखिलाकर हंसना, इंजॉय करना, जैसे दुख को आप अपने अंदर पाल ही नहीं सकते हो। आपके अंदर पल रहा है तो वो खुशी पल रही है, ठीक है, एक आज़ादी पल रही है यहाँ पर, कैसे ज़िंदगी को जिया जाता है वो पल रहा है आपके अंदर यहाँ पर। और आप जैसे उसको, आप अपनी उसी ऊर्जा को लेकर आप अपनी ज़िंदगी की यहाँ पर नई शुरुआत यहाँ पर कर रहे हो। अब आपके अंदर क्या पल रहा था पाइल नंबर वन, मैं यहाँ पर बताऊँ कि आपके अंदर एक जिंदा दिली पल रही थी, आपके अंदर एक ऐसी, एक ऐसी खुशी पल रही थी जो आपको खुश करती है, जिससे आपकी खुशी आ, मतलब ईश्वर के लिए बहुत ज़्यादा मायने रखती है। आपकी खुशी, आपका खुश रहना आपके लिए, ईश्वर के लिए, आपके लिए इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं होगा पाइल नंबर वन, जितना जो मैसेज मुझे यहाँ पर मिल रहे हैं मैं वही बता रही हूँ आपको कि आपको तो खुश रहना अच्छा लगता ही है, लेकिन उससे भी ज़्यादा बड़ी बात मैं यहाँ पर क्या देख रही हूँ आपके लिए कि आपसे ज़्यादा आपके ईश्वर, आपके एंजल्स, वो, वो ज़्यादा सोचते हैं आपके बारे में कि आपका खुश रहना आपकी खुशी के लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी है। तो वो हमेशा आपके अंदर इतनी पॉजिटिविटी रखते हैं, इतनी खुशी रखते हैं ताकि आप हमेशा जिंदा दिली रहो, हमेशा खुश रहो, हैप्पी रहो यहाँ पर, ताकि उस ऊर्जा से आप अपनी ऊर्जा से नए नए, जैसे नया कुछ आप अपने जीवन में क्रिएट यहाँ पर कर सको। क्या पल रहा है आपके अंदर? आपके अंदर वो ए, एक ऐसी पॉजिटिविटी पल रही है, एक ऐसी खुशी पल रही है जो आपको जिंदा करती है, जो आपको जीने के ढंग सिखाती है, जो आपको जीने की एक नई राह दिखाती है, जो, जो कहते हैं ना कि खुशी, खुशी क्या होती है, खुशी खुश होने से आती है। यहाँ पर आपको इस चीज़ को भली भांति पता है कि जितना ज़्यादा इंसान खुश रहता है, हैप्पी रहता है, वो अपनी ज़िंदगी में नाना प्रकार के कितने ही रंग भर देता है। तो वो खुशी आपके अंदर यहाँ पर पल रही है और अब यहाँ पर वो जन्म लेने वाली है। मतलब यहाँ पर अब आप आ, मतलब उस आपके अंदर एक, एक ऐसा, ऐसा गिफ्ट्स आपका जन्म ले रहा है जो अभी तक आप शायद महसूस नहीं कर पा रहे थे। वो आपकी जैसे आपको कुदरत ने, आपको पता है पाइल नंबर वन, पता है आपको कि आपको कुदरत ने क्या दे रखा है, आप उसका भर भर के ग्रेटिट्यूड पे करना चाहते हो, ठीक है, उसको थैंक्स बोलना चाहते हो क्योंकि उसने वो स्ट्रेंथ दी, वो खुशी दी, वो एक जीने का कारण आपको दिया यहाँ पर, और उसी ने जैसे आपको जिंदा रखा, उसी ने आपको एक ऐसी नई दिशा पर लेकर आए, एक नई जर्नी की तरफ यहाँ पर। ये एक जैसे एक ऐसा ख्वाब पल रहा है आपके अंदर जो आपको अलग ही अलग ही ऊर्जा में लेकर जाता है, जो आपको खुश रहना सिखाता है पाइल नंबर वन। ओके, यहाँ पर आप आ, मतलब आपको आपको आपकी खुशी कहाँ पर है? नेचर में, ईश्वर से, एंजल से, इनमें इनके निकट रहना, इनसे बातें करना, है ना, इनकी लैंग्वेज को समझना, इन सब चीज़ों में ज़्यादा मैं यहाँ पर देख रही हूँ, ठीक है। आप शायद का बबली सा फेस है, आपका मुस्कुराना, हंसना आपको बहुत अच्छा लगता है, खुश रहना आपके लिए बहुत अच्छा होता है, अच्छा माना भी जाता है आपके लिए। जितना ज़्यादा आप खुश रहोगे उतनी ही ज़्यादा आप अपनी लाइफ में नई नई चीज़ों को जन्म दोगे, नई नई खुशियों को आप जन्म दोगे। ओके, पाइल नंबर वन, तो मैं यहाँ पर अब कार्ड से देखती हूँ कि कौन सा ख्वाब आपके अंदर पल रहा है। Thank you universe, thank you so much. कौन सा ख्वाब आपके अंदर पल रहा है जो जन्म लेने वाला है, कौन सा ख्वाब आपके अंदर पल रहा है? Thank you universe, thank you so much. Okay, the chariot, कौन सा ख्वाब आपके अंदर पल रहा है जो अब जन्म लेने वाला है। यहाँ पर तैयार हो आप, तैयार हो अपने, जैसे कहते हैं ना कि वो आ, अभी तक जो एक ख्वाब आपको ख्वाब ही लगता था, ठीक है। आप सोचते थे कि मेरा, मैं कभी अपने आ, मेरे जो सपने हैं, मेरे जो ख्वाब हैं कभी पूरे होंगे कि नहीं होंगे, ठीक है। यहाँ पर मैं कभी अपनी ज़िंदगी में कुछ नया क्रिएट कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा, मैं अपनी ज़िंदगी को जैसे नए सिरे से शुरू कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा। यहाँ पर आ, मतलब आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ना, ठीक है। यहाँ पर और जैसा भी मैंने यहाँ पर बोला कि आप बहुत बहुत ब्लेसिंग्स हैं आपके ऊपर यहाँ पर ईश्वर की, एंजल्स की, आप ब्लेस्ड हो, ब्लेस्ड हो आप यहाँ पर। आपको मतलब यहाँ पर आपकी आपकी खुशी क्या है, हमेशा जैसे खुश रहकर, है ना, स्ट्रेंथ के साथ जो आपको स्ट्रेंथ और ताकत मिलती है ना, वो एंजल से और ईश्वर से ही मिलती है आपको यहाँ पर। और वो जैसे उस चीज़ को लेकर आपका एक ख्वाब है कि आपको अपनी ज़िंदगी में कुछ नया करना है, लेकिन वो होगा कैसे, उसके लिए पहले अपने आप को तैयार करना है। तो यस, वो उस चीज़ के लिए आप तैयार हो चुके हो, ठीक है। आप यहाँ पर अब आपके ख्वाब है कि आप अपने अपनी जर्नी को एक नए सिरे से शुरू यहाँ पर करना चाहते हो, कुछ बेहतर करना चाहते हो आप अपनी लाइफ में। यहाँ पर एक किसी भी सिचुएशन को एक इस तरीके से हैंडल करना चाहते हो आपके आ, मतलब आप कभी भी अपने आप को कमज़ोर ना साबित करो, साबित महसूस करो। यहाँ पर आप एक योद्धा हो, ठीक है। योद्धा जैसे हर सिचुएशन के सिचुएशन के लिए तैयार रहता है, चाहे वो सिचुएशन आपकी चाहे कैसी भी है, चाहे अच्छी है, चाहे बुरी है, चाहे कैसी भी है यहाँ पर, लेकिन हमेशा अपने आप को तैयार रखना, उसका परिणाम की आप चिंता नहीं करोगे। अब यहाँ पर एक ख्वाब ऐसा पल रहा है आपके अंदर कि अब आप जैसे अपने ख्वाब को, है ना, आ, सपनों को सच आ, करने में अब आप लगे हुए हो, ठीक है। अब आप जैसे आपके अंदर वो वो ख्वाब ऐसा है कि अब आप योद्धा हो, ठीक है। आप अपने सपनों को खुद पूरा करने की तरफ यहाँ पर जा रहे हो। बहुत बैलेंस की ऊर्जा मैं यहाँ पर देख रही हूँ, टोटली आप ब्लेस्ड हो यहाँ पर। किसी भी तरह का कोई यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि इतना बैलेंस मैं देख रही हूँ आपको कि आपके आपकी जैसे हर चीज़ पर आपकी एक अच्छी खासी कमांड देख रही हूँ मैं यहाँ पर। आपको किसी बात का कोई स्ट्रेस नहीं है, बिल्कुल फुल्ली आप रेडी हो, तैयार हो अपनी ज़िंदगी में आगे कुछ करने के लिए, बढ़ने के लिए। यहाँ पर आपका ख्वाब है कि आपको आपको रुकना अच्छा नहीं लगता, पसंद नहीं आता है आपको, आपको सिर्फ आगे आगे की तरफ बढ़ना, आगे चलना है ना, वो वो आपका मेन है यहाँ पर। आपका ख्वाब यही है, आपके अंदर ये पल रहा था, आपके अंदर ये पल रहा था कि आप एक ऐसा योद्धा बनो जहाँ पर हर सिचुएशन को आप हैंडल कर सको, जहाँ पर आपकी हर जगह आपकी विजय निश्चित हो, जहाँ पर आपको हर जगह सक्सेस यहाँ पर मिले। किसी कारणवश आप अपने आप को रोक ना पाओ, चाहे बुद्धि से, चाहे ज्ञान से, चाहे स्ट्रेंथ से, वो उस तरीके से आपने अपने आप को तैयार कर लिया है। क्योंकि ख्वाब कभी-कभी क्या होते हैं ना, हम इतने बड़े ख्वाब देख लेते हैं कि उसको तैयार करने के लिए, जैसे उसको आ, उसको सच करने के लिए हमें भी तैयार होना पड़ता है। तो आपका भी ख्वाब ऐसा था, ठीक है, जो पल रहा था, अंदर ही अंदर पल रहा था, लेकिन उसको सच करने के लिए आपको भी बहुत कुछ बदलना पड़ा है आपके अंदर, ठीक है। और वो बदलाव इस कदर हुआ है कि अब आप हर सिचुएशन को, जैसे दिमाग की ज़रूरत होगी तो दिमाग भी है आपके पास, स्ट्रेंथ की ज़रूरत होगी तो स्ट्रेंथ भी है आपके पास। यहाँ पर चेरियट हो, योद्धा हो आप, यहाँ पर आगे बढ़ रहे हो, सिर्फ आप यहाँ पर पीछे क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, उसको आपकी कोई नहीं है, सिर्फ आगे की तरफ बढ़ना, आगे की तरफ यहाँ पर फोकस करना। ओके, ये एक ऐसा ख्वाब है, यस, ना नाइन ऑफ कप्स, ये एक जैसे कहते हैं ना कि कौन सा ख्वाब आपके अंदर पल रहा है जो जन्म लेने वाला है। ख्वाब यही है आपका कि आपके पास हर खुशी हो, ठीक है, आपके पास वो खुशी हो और आपकी कोई दिली तमन्ना है, ठीक है, और आपकी कोई ऐसी विश, ऐसे सपने हैं आपके कि जहाँ पर आप है ना अपने सपनों के साथ जीना चाहते हो, अपने सपनों के साथ खुश रहना चाहते हो, ठीक है। मतलब आपको ऐसा लगता है कि आपके पास सब कुछ होना चाहिए, ठीक है, सब कुछ होना चाहिए, प्यार होना चाहिए, हर खुशी आपको मिलनी चाहिए। तो वो जन्म जैसे वो पल रही थी आपने आपके अंदर यहाँ पर, क्यों? क्योंकि आप पॉजिटिविटी से भरे हुए हो, जिसके अंदर जितनी पॉजिटिविटी रहती है उसके अंदर वही पलता है। पाइल नंबर वन, तो आपके अंदर भी एक ऐसी ख्वाहिशें पल रही थी, एक ऐसी सच्चाई पल रही थी, एक ऐसा प्रेम पल रहा था आपके अंदर जो अब यहाँ पर जन्म लेने वाला है। सबसे बड़ी बात यह है कि आपको खुश रहना बहुत पसंद आता है, बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर वही वही जन्म वही आपके अंदर पल रहा है और आपको वो जो खुशी आप चाहते हो अपने जीवन में, वो खुशी आपको यहाँ पर मिलेगी, ठीक है। मतलब वो कहते हैं ना कि पांचों की पांचों उंगलियां घी में हैं आपकी, आपकी जैसे कहते हैं ना कि आपके अंदर बहुत कुछ पल रहा है ये, क्योंकि आप ब्लेस्ड हो यहाँ पर, ओके, आप ये, आप अगर आप ये मतलब दिल में सोचते हो कि आपके पास आ, मतलब हर चीज़ होनी चाहिए, हर सपना आपका पूरा होना चाहिए यहाँ पर, तो एक टाइम ऐसा आएगा आपका कि आपके पास सब कुछ होगा, प्यार भी होगा और मतलब उसके साथ आप काफ़ी खुश रहोगे, हैप्पी रहोगे और आप अपनी लाइफ को एंजॉय भी करोगे। यहाँ पर नाइन कप्स मतलब यहाँ पर बहुत सारी विश है ना, बहुत सारे सपने सच हो रहे हैं आपके यहाँ पर, और उसको जैसे उसको लेकर आप बैठे हो, उसको उसके साथ इंजॉय कर रहे हो, वो खुशी है आपकी, दिली तमन्ना है। एस ऑफ पेंटिकल्स, आपके अंदर कौन सी आ, क्या पल रहा है आपके अंदर जो जन्म देने वाला है। यस, आपके अंदर जैसे आप, मैं सच बताऊँ ना, पाइल नंबर वन आपकी आ, आपके आपके अंदर एक ऐसा बीज है जो आ, एक बीज एक ऐसा बोया था आपने कुछ टाइम पहले, जहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, सबसे ज़्यादा ज़रूरत आपको, मुझे ऐसा लग रहा है ना, अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने की थी कि आपकी ख्वाहिशें ऐसी थी, आपके आपके ख्वाब कुछ ऐसे थे जैसे आपके वो दिल से जुड़े हुए थे। ठीक है, कहते हैं ना कि दिल से दिल से मतलब हम चाहते कि हमारे पास पैसा भी हो, ठीक है, जैसे कहते हैं ना कि पैसा होगा तो हम अपनी दिल की तमन्नाओं को भी पूरा कर पाएंगे। ओके, हम अपनी ख्वाबों को भी पूरा कर पाएंगे, अपनी ख्वाहिशों को भी पूरा कर पाएंगे, वो जहाँ अपनी लाइफ में जाना चाहते हैं वहाँ पर जा भी पाएंगे यहाँ पर। ठीक है, तो आपने मतलब आपके अंदर क्या पल रहा था, आपके अंदर एक ऐसा बीज पल रहा था जिसका वो अब है ना, वो एक एक वो वो बहुत ग्रो हो चुका है, वो जैसे इतना बड़ा हो चुका है कि जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते थे। एस ऑफ पेंटिकल्स, इसको मैं पता नहीं क्यों इस कार्ड को मैं एक इसको एक बीज के रूप में देख रही हूँ कि आपने शायद अपने अंदर एक ख्वाब पाला था कि आप बहुत ज़्यादा अबंडेंस मैनिफेस्ट कर रहे हो। ठीक है, बहुत ज़्यादा आपकी जो भी ख्वाहिशें हैं उनको आप मैनिफेस्ट कर रहे हो और वो अंदर ही अंदर आपके पल रही थी। तो यहाँ पर वही है, जैसे अब वो वो जन्म लेने वाली है आपकी, है ना। अब यहाँ पर जन्म कैसे हो रहा है उसका, कि आपकी तरफ बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, बहुत सारी फाइनेंशियली अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, मौके आ रहे हैं, अवसर यहाँ पर आ रहे हैं। माँ लक्ष्मी की आपके ऊपर कृपा होने वाली है, अबंडेंस के रास्ते यहाँ पर खुल रहे हैं, प्लस आप रेडी हो रहे हो किसी चीज़ बात के लिए और अपने सपनों को यहाँ पर पूरा करने वाले हो। एक ऐसा एक ऐसा ख्वाब पल रहा है आपके अंदर कि जहाँ पर आप आ, मतलब मतलब दोनों हाथों में लड्डू है ना, दोनों हाथों में लड्डू आपको चाहिए और वो मिल भी रहा है आपको, वो मिल भी रहा है आपको कि आप उसको लेकर आप बहुत ज़्यादा खुश भी हो रहे हो, हैप्पी हो रहे हो। जैसे कहते हैं ना कि एक सेठ है ना, ए, एक सेठ को सब कुछ मिल जाता है और वो लास्ट में कितना मतलब वो जब उसको बहुत सारी खुशी मिल जाती है तो उसके साथ कितना वो रिलैक्स होके बैठता है, उसके साथ उसको फील करता है, उसे महसूस यहाँ पर करता है। तो ये ये एक उसका जन्म हो रहा है, आपकी खुशियों का जन्म हो रहा है, आपकी अबंडेंस का यहाँ पर जन्म हो रहा है और आप प्लस अब आप रेडी हो, तैयार हो उसको, जैसे उसको इंजॉय करने के लिए, क्योंकि आप ब्लेस्ड हो यहाँ पर। मैं यहाँ पर आपका जैसे माइंड, जैसे आपकी पहले आप दिल है ना, मन, मन की खुशी, आपकी मन की खुशी आपके लिए बहुत ज़्यादा मायने रखती है पाइल नंबर वन। ओके, आप आपके अंदर क्या ख्वाब पल रहा था, ठीक है, क्या पल रहा था आपके अंदर, एक आप अपने अंदर को, अपने अंदर कोई भी ऐसी ऐसी चीज़ों को नहीं लेके बैठे हुए थे कि जहाँ पर आपको, मतलब वो कहते हैं ना कि अगर आपके अंदर किसी नेगेटिविटी को पालोगे तो वो नेगेटिविटी ही बड़ी होकर बाहर निकलती है। अगर किसी, अगर किसी ब्लेसिंग्स के साथ चलोगे या पॉजिटिविटी को अपने अंदर रखोगे तो वही बड़ी होकर निकलती है। तो सेम आपके साथ वहीं पर यही हो रहा है। आपने जैसे अपनी खुशियों के लिए जैसे बहुत कुछ अपने आप को चेंज करा, परिवर्तन करा अपनी खुशियों के लिए यहाँ पर, तो वो एक ऐसी ख्वाहिश पल रही थी आपके अंदर, ठीक है, और वो पलते पलते आज वो इतनी बड़ी हो रही है कि जिसकी वजह से आपकी बहुत सारी विश कंप्लीट हो रही हैं। अपॉर्चुनिटीज़ के नए नए रास्ते यहाँ पर सोर्स आपकी तरफ यहाँ पर खुल रहे और प्लस आप रेडी हो एक नई ऊर्जा के साथ, एक नई लगन के साथ, एक नई स्ट्रेटजी के साथ आप आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ रहे हो। ओके, पाइल नंबर वन, तो यहाँ पर मैं इन सब चीज़ों को मैं देख रही हूँ, एक ख्वाब ऐसा पल रहा था आपके अंदर कि आप अपने अपनी जर्नी में काफ़ी आगे जाओ, अपनी अपनी आ, मतलब अपनी ज़िंदगी को एक एक नए सिरे से, एक नए अंदाज से शुरू कर सको, तो वो वहाँ पर आप देखोगे, ठीक है। यहाँ पर ओके कार्ड था कृष्णा जी का था, लेकिन कोई बात नहीं। ओके, और वाइट एंजल एस्टर स्पिरिट से आपसे ये एक मिनट, हाँ, okay, user purpose and the holy spirits, yes as miracles. यहाँ पर देखो, या ये एक, हाँ, एक आपने, मैं एक बात बताऊं आपको कि मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप, आपको एक ऐसा ख्वाब था जो आपके अंदर पल रहा था कि आपके जो स्पिरिट्स थे, एनिमल स्पिरिट्स, यस, उन्होंने आपके जैसे इस ख्वाब को, जैसे एक ख्वाब आपने रखा अपने अंदर, है ना, आपकी कोई विश थी कि आप बहुत ज़्यादा फाइनेंशियली आ, मतलब आप काफ़ी स्ट्रांग हो और फाइनेंशियली आप काफ़ी मजबूत रहो, ठीक है, और उसकी वजह से आप अपनी ख्वाहिशों को पूरा कर पाओ। एक ऐसा सपना था आपका, एक ऐसा बीज बोया था आपके अंदर जो पल रहा था, तो उसमें आपकी जैसे आपके पूर्वजों ने आपकी और आपके स्पिरिट्स की, एनिमल स्पिरिट्स की ने आपकी बहुत हेल्प करी है, ठीक है। वो बीज तो आपने रख दिया, लेकिन उसे ग्रो कैसे करना है, उसे आगे कैसे बढ़ाना है, ठीक है, तो उस चीज़ से जैसे आपके आ, आपके स्पिरिट्स ने आपकी बहुत हेल्प यहाँ पर करी है और उस चीज़ से आपको कनेक्ट यहाँ पर कराया है, ठीक है। आप आपने मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपने आ, किसी की हीलिंग, कोई यहाँ पर हीलर भी है, ठीक है, या आपने अपने जैसे पूर्वजों की जैसे हीलिंग है ना, कुछ आपकी फैमिली से रिलेटेड कुछ ऐसे पैटर्न्स थे जहाँ पर आपको कुछ हील करने की ज़रूरत थी, तो वो भी शायद आपने हील किया है और वो अभी हुआ है, जिसकी वजह से आपके आ, आपके पूर्वज आपको बहुत सारी जैसे आपको जो भी आपके ख्वाब थे जो आपके अंदर पल रहा था उसको जैसे आ, उसको एक आशीर्वाद दिया है, ठीक है, और वो एक ब्लेसिंग्स के रूप में आपकी तरफ यहाँ पर आ रहा है। Okay, and purpose, the divine director, yes, आपके लिए बोला जा रहा है कि ये जो कुछ भी हुआ था ना, आपने जैसे अपने अंदर एक बीज तो रखा था, एक क्या पल रहा था आपके अंदर, ठीक है, पल यही रहा था कि आप कुछ अपने जीवन में कुछ ऐसा करो जिसकी वजह से आप भी, जैसे कहते हैं ना, एक पंथ दो काज, आप भी अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ो और एक तरफ मतलब दूसरों को भी हीलिंग यहाँ पर मिल सके, ठीक है। आ, मतलब एक डिवाइन डायरेक्टर जो कुछ भी हो रहा था ना, जैसे कहते हैं ना कि ख्वाब, एक सपना आपके अंदर आ, जैसे यूनिवर्स ने ही डाला है ये, ओके, ये यूनिवर्स ने ही डाला है ताकि आप उसको सच करने के लिए, ठीक है, सच करने के लिए और उस पर आ, उसको आ, साबित करने के लिए, ठीक है, उसे प्रूफ करने के लिए आप आ, अपने ऊपर यहाँ पर काम कर सको, ठीक है, अपने आप को बैलेंस यहाँ पर कर सको। तो जो कुछ भी हुआ है आपकी लाइफ में वो पूरी एक प्लानिंग के तहत हुआ है, वो आपकी खुशी के लिए हुआ है, आपके लाइफ पर्पस के लिए हुए हुआ है यहाँ पर, ठीक है, और आपकी खुद की फैमिली के लिए भी हुआ है ये। तो ये जो कुछ भी जैसे ख्वाब आपने पाला था ना अपने अंदर, ठीक है, जो जन्म ले रहा है आपका, वो आपकी एक ब्लेसिंग्स के रूप में जन्म ले रहा है, ठीक है। और एक पर्पस है आपका जो खुद डिवाइन उस चीज़ को डायरेक्ट कर रहे हैं, इसमें किसी का भी हाथ नहीं है, ठीक है। और एक खुद ही यूनिवर्स ने जैसे इस रणनीति के तहत बहुत काम किए हैं आपके साथ यहाँ पर, ताकि आपकी ख्वाहिश है, जो ख्वाब आपके अंदर पल रहा है, जो यूनिवर्स ने खुद डाला है, है ना, और उसको जैसे कहते हैं ना कि आपको पता भी नहीं चल रहा कि ये ये क्यों, क्योंकि आपको मैं एक बार बताऊं, सॉरी मेरी रीडिंग बहुत लंबी हो जाती, पर मैं यहाँ पर जब तक क्लियर नहीं करती हूँ तब तक मुझे आ, मुझे बहुत वो लगता है, ठीक है। यहाँ पर क्योंकि आप इतने मस्त मौला खुश मिजाज, जैसे आपको है ना नेचर के अलावा, छोटी छोटी खुशियों के अलावा और किसी चीज़ के मतलब वो ही नहीं थी, क्योंकि आप खुश खुशी यहाँ पर, क्योंकि आपके अंदर एक ज़बरदस्त हीलिंग थी थी वो, और एंजल्स जैसे आ, आप ही के थ्रू बहुत कुछ कराना चाहते थे। पाइल नंबर वन, यस, आपके अंदर एक हीलिंग ऊर्जा है, ओके। और आप ही के थ्रू यहाँ पर आपके आ, कुछ कर्ज रहा है आपके स्पिरिट्स के आ, उससे जो आपने अदा किया है वो, ओके, और आपने हील किया है वो, और आपने बैलेंस करा है अपनी फैमिली को, ठीक है। ये एक पूरी एक प्लानिंग के तहत किया गया है, क्योंकि जो जितना प्योर होता है, जो जितना सेंसिटिव होता है, उन्हीं के थ्रू हीलिंग दी जाती है, ठीक है। उन्हीं के थ्रू उनकी ही हीलिंग लगती है, उन्हीं से ही आ, मतलब ये कहते हैं ना कि एक सच्चा, एक सच्ची सोल परमात्मा के निकट जाना चाहती है तो वो बहुत इजीली जा सकती है, बहुत ही इजी जा सकती है। लेकिन आपके तो कुछ ख्वाब ही नहीं थे, आप तो मतलब खुश रहना था बस, आपको किसी भी कीमत पे बस खुश रहना है। लेकिन यहाँ जब पैसों का जो पंगा आ रहा है ना, ये यूनिवर्स की तरफ से डाला गया आपके दिमाग में, ताकि आप इसको अचीव करने के चक्कर में, ठीक है, आप अपने एंसेस्टर्स के जो भी कर्ज हैं वो आप पूरा कर सको, ओके। और उसकी वजह से आपके जो लाइफ पर्पस है वो आपकी लाइफ पर्पस पूरा हो सके। माय गॉड, क्या मैसेज है यहाँ पर, एक ख्वाब क्या पल रहा था आपके अंदर जिसकी वजह से आप जैसे एक वो एक महसूस कर सको एक सच्चाई। देखो मैं एक बात बता दूं यहाँ पर, आप हो बहुत जिंदा दिल इंसान, खुश रहना है बस, आपको खुश रहना है, खुश रहने से आपको मतलब है, चाहे आपके पास मनी हो या ना हो, कुछ मतलब यहाँ पर आपको पैसों से ज़्यादा कोई मतलब नहीं है। सॉरी मुझे नहीं पता किससे रीडिंग रेजोनेट होएगी, लेकिन आपकी सिचुएशन ऐसी हो गई थी कि आपने एक टाइम पे चाहा पैसा, ठीक है, चाहा क्यों, क्योंकि आपकी जो दिली तमन्ना है, जो खुशी है, वो बिना पैसों के पूरी नहीं हो सकती थी। और उसकी वजह से जैसे आपने जब चाहा तो वो मेरेकल्स हुए हैं आपकी लाइफ में यहाँ पर। ओके पाइल नंबर वन, तो मैं यहाँ पर इसको देख रही हूँ एंड Okay, I tied up, yes. ये यहाँ पर जैसे आपको मैं सच बताऊँ ना, आपको एक टाइम पर बहुत ज़्यादा आप जो तैयार यहाँ पर हुए हो ना, आप यहाँ पर ऐसे ही नहीं हुए हो, सच बता रही हूँ मैं, ऐसे ही नहीं हुए हो। यहाँ पर एक टाइम पर आप बहुत ज़्यादा खुश रहना चाहते हो, मगन रहना चाहते हो, इंजॉय करना चाहते हो, लेकिन एक टाइम पर ये था कि आप है ना बहुत जैसे शर्मीला मिजाज है ना, आ, मतलब छुप छुप कर रहना, छुप छुप कर अपनी खुशी को मैनिफेस्ट यहाँ पर करना, जैसे शर्मीला मिजाज यहाँ पर आपका है ना, शर्मीला जैसे पीछे से ही आ, आगे नहीं आगे नहीं आ पाना है ना। जैसे कहते हैं ना कि हम शर्मीले होते हैं तो वहाँ पर हमारी क्या बहुत सारी ख्वाहिशें फिर वो ख्वाहिशें दबी की दबी ही रह जाती हैं। जैसे हम शर्माने की वजह से जैसे होता ना, बहुत होता, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हमारे हाथ से निकल जाती हैं। तो सेम आपका यहाँ पर वही था, यहाँ पर वही था कि आपने जैसे जैसे अपने, मैं सच बताऊँ ना, आपने अपने अपने स्पिरिट्स इनकी हेल्प से और इनके उससे आपने बहुत ज़्यादा अपने आप को तो हील करा है, पता नहीं कितनों को हील कर दिया है आपने यहाँ पर। आप यहाँ पर आप किसी एक ऐसी एक ऐसे ब्लॉकेज से भी बाहर आ रहे हो और प्लस आप एक ये एक जैसे अभी तक आप बंधे हुए थे, जो आपका ख्वाब था ना, वो जैसे वो आपको एक नए रूप के रूप में बाहर नहीं आ पा रहा था, लेकिन ये यहाँ पर अब आप रेडी हो, ठीक है। वो जैसे पल रहा है अंदर ही अंदर, अब उस ख्वाब का जन्म होने वाला है, क्योंकि अब तैयार हो। पहले तैयार नहीं थे भाई आप, जब तक इसको बीज को आपने रखा नहीं था, और ये आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। I hope आपको मेरी रीडिंग क्लियर हो रही हो, एंजल ऑफ स्ट्रेंथ, ठीक है। ये स्ट्रेंथ आपको, क्योंकि इस सिचुएशन में थे, खुश रहना आपको अच्छा लगता है, मग्न रहना अच्छा लगता है, लेकिन बहुत कुछ करना भी तो है आपको आपकी लाइफ में, बैलेंस होना है अपने भीतरी तरीके से आपको काम करने की। सर शर्माने से काम नहीं चलता है, जब तक आप योद्धा नहीं बनोगे, है ना। जैसे यहाँ पर कितने शर्मीले हो, लेकिन यहाँ पर स्ट्रेंथ देख रहे हो कितना, इस पिक्चर्स में कितने डिफरेंस आपको नजर आ रहे हैं। एक ये शर्मा कर पीछे खड़ी है और एक ये जैसे शेरनी की तरह घुर्रा रही है, है ना। तो ये आपके अंदर ये चेंजेस हुए हैं और ये ख्वाब था आपका, ये पल रहा था कि आप जैसे आपका एक जैसे सच्चाई थी वो शायद कहीं दबी पड़ी थी आपकी, और वो जैसे बाहर लानी थी कुदरत को, एंजल्स को, आपके स्पिरिट्स को, ठीक है। तो वही ख्वाब अब आपका जन्म लेने वाला है। अब आप शेर की तरह, शेरनी की तरह यहाँ पर दहाड़ने वाले हो, ठीक है। अब आप जैसे आपके एनिमल स्पिरिट्स भी, भी यहाँ पर देख रही हो कि टाइगर हैं, ठीक है। आपने बहुत ज़्यादा जैसे अपनी अपने आप को चेंज करने के लिए, बदलने के लिए यहाँ पर बहुत मेहनत तो करी है आपने, ठीक है। तभी वो जैसे कहते हैं ना कि ख्वाब मतलब धीरे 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 बढ़कर वो इतना बड़ा हो चुका है कि अब वो जन्म ले रहा है आपका। वो जन्म कैसे ले रहा है? आपकी स्ट्रेंथ के रूप में, आपकी योद्धा के रूप में, यहाँ पर अपने ख्वाबों के रूप में बस आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ रहे हो। ओके, पाइल नंबर वन, एक मिनट, हाँ, thank you universe, thank you so much, thank you, thank you so much. Okay, two, the outer and creativity, yes, pile number one, यहाँ पर जैसे आपके अंदर मैं सच बताऊँ ना, इतने खुश मिजाज, इतने जिंदा दिली, इतनी पॉजिटिविटी, इतनी सच्चाई को लेकर फिर भी आप ऐसे खड़े हुए थे, लेकिन अंदर ही अंदर एक ख्वाब आपका क्या पल रहा था, ठीक है, जिसकी वजह से ख्वाब तो था लेकिन आप कुछ कर नहीं पा रहे थे। कुछ चीज़ें एक ऐसी थी जो ब्लॉकेज थी कहीं ना कहीं, जैसे कुछ हील आपको करने की ज़रूरत थी, तो वो हीलिंग भी हुई है आपकी तरफ से यहाँ पर, ठीक है। और प्लस जैसे आपकी क्रिएटिविटी, आपकी क्रिएटिविटी जैसे यहाँ पर आपके अंदर बहुत, आप क्रिएटिव भी बहुत हो, ठीक है। आपका सोलर प्लेक्सस चक्रा काफ़ी एक्टिव है, जिसकी वजह से आप काफ़ी अपने जीवन में जैसे कहते हैं ना अबंडेंस को मैनिफेस्ट, अबंडेंस कहाँ आ रही है? आपकी क्रिएटिविटी के थ्रू आपके पास यहाँ पर आ रही है, ठीक है। आप अब यहाँ पर आपका जैसे क्या ख्वाब पल रहा था आपके अंदर कि आप बाहर निकलो, अपनी दिल की बातों को बाहर निकालो, ठीक है। आप आपके अंदर जो भी सपने हैं, ठीक है, जो पल रहे हैं, उन्हें सच होते हुए देखो, उन्हें आप खुद यहाँ पर सच करो। आप किसी एक ऐसी चीज़ में सक्सेस, महारत हासिल करो जो आप सिर्फ जैसे कहते हैं ना कि अंदर से खड़े होकर सोचते हो, विचार करते हो, ठीक है, लेकिन वो कब होगा? यहाँ पर जैसे कहते हैं ना कि एक समय होता, टाइम होता, वो टाइम है आपका यहाँ पर, ठीक है। वो जन्म ले चुकी है, आपकी क्रिएटिविटी जन्म ले चुकी है यहाँ पर। आपका जैसे क्या पल रहा था आपके अंदर, आपकी यहाँ पर पल रही थी इच्छा, पल रही थी पॉजिटिविटी, पल रही थी, एंड आपकी अबंडेंस यहाँ पर पल रही थी, स्ट्रेंथ पल रही थी यहाँ पर, और वो जैसे बड़ी हो रही है, ठीक है, अब वो जन्म यहाँ पर ले रही है। आप बहुत ज़्यादा आपको आपकी क्रिएटिविटी में आपको बहुत ज़्यादा सक्सेस मिलेगी, सफलता यहाँ पर मिलेगी, मैरेकल्स होंगे आपकी लाइफ में यहाँ पर, ठीक है। अबंडेंस के रास्ते बहुत सारे सोर्स अबंडेंस के यहाँ पर आपकी तरफ यहाँ पर आ रहे हैं। ओके, पाइल नंबर वन, तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट हो होती है तो please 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 like comment subscribe and thank you, thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव।
हाय पाइल नंबर टू तो जिसने भी ये प्रेयर एंड विशेस का कार्ड चूज़ करा है उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। और पाइल नंबर टू प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करना। और जिसे भी personal reading चाहिए मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख सकते हो। ओके, पाइल नंबर टू सबसे बड़ी बात मैं यहाँ पर एक आपके अंदर एक पेशेंस देख रही हूँ, बहुत ही पेशेंस को देख रही हूँ, बहुत धैर्यता को आप मैं देख रही हूँ आपके अंदर कि जो भी आपकी आ, मुझे ऐसा लग रहा है ना आपने कोई प्रेयर और कोई विश थी आपकी, ठीक है, जो आपके अंदर पल रही थी। ओके, और जैसे उस प्रेयर और विशेस को लेकर आप बहुत ज़्यादा आपने पेशेंस रखा है, धैर्य आपने यहाँ पर रखा है। जैसे आपको आपको किसी भी चीज मतलब एक बेशक आप प्रैक्टिकल रूप में आपको जल्दबाजी होगी, लेकिन आपकी सोल को यहाँ पर किसी तरह की कोई जल्दबाजी नहीं है। आप आपकी सोल को पता है कि किसी भी चीज़ का एक प्रोसेस होता है, ठीक है। जब जब हम प्रेयर करते हैं, प्रार्थना करते हैं, तो हमें जैसे प्रेयर प्रार्थना करके छोड़ देनी चाहिए, ठीक है, let go कर देना चाहिए हमें, और अपने जैसे कहते हैं ना कि अपने अंदर उसको महसूस करना चाहिए कि हाँ आ, उस पॉजिटिविटी को, उस स्ट्रेंथ को आ, एक अलग ही रूप में उसको फील करने की यहाँ पर ज़रूरत है, जो मैं आपके अंदर देख भी रही हूँ। पाइल नंबर टू, आपके अंदर क्या क्या पल रहा है आपके अंदर, जैसे आपका एक मुझे पेशेंस बहुत नज़र आ रहा है आपके अंदर। जैसे आप किसी भी काम को जब करते हो ना तो बड़े ध्यान से करते हो, बड़े लगन से आप करते हो, और उसमें जैसे आपके एंजल्स आपके साथ में होते ही होते हैं। और जब आप इतनी पेशेंस के साथ इतने ध्यान से किसी काम को आप करते हो ना, my God, मतलब आपको सब ब्लेसिंग्स देते हैं, सब ब्लेसिंग्स देते हैं कि आपकी जो भी प्रेयर है, विशेष है, वो ज़रूर कंप्लीट होएगी। पाइल नंबर टू आपकी यहाँ पर। ओके, एक क्या पल रहा है आपके अंदर, आपके अंदर आपकी प्रेयर, प्रार्थना, आपकी पूजा पाठ, लगन, पेशेंस, ये सब पल रहा है आपके अंदर, जो कि आपको एक ईश्वर से जोड़ता है, जो कि एक आपको कुदरत से जोड़ता है, जो कि आपको आपकी खुशियों से जोड़ता है। पाइल नंबर टू एक बहुत ही बहुत ही अलग तरह की एक मैं खुशी को देख रही हूँ यहाँ पर आपके अंदर कि जब भी आप कुछ प्रेयर करते हो, प्रार्थना करते हो ना, तो उसको बड़ी आ, बहुत बैलेंस के साथ और बहुत खुशी-खुशी आप करते हो यहाँ पर, पर आपको करना भी इसी तरीके के चाहिए। आपने शायद कभी किसी टाइम पर, जैसे कहते हैं ना कि कुएँ में कोई भी सिक्का फेंक देते हैं हम तो उसमें हमारी विश हो जाती है, तो शायद आपने कहीं पर कुएँ में कोई सिक्का फेंका होगा, अपनी विश करी होगी, प्रार्थना करी होगी, तो वो विश और वो प्रार्थना आपकी पल रही है आपके अंदर। मतलब यहाँ पर आप जब भी प्रेयर करते हो, ईश्वर से प्रार्थना करते हो, तो उतनी ही आपके अंदर वो चीज़ें बड़ी हो रही हैं। जैसे कुदरत, कुदरत के साथ एक आपका आपका कनेक्शन एक अलग सा मैं देख रही हूँ यहाँ पर, पाइल नंबर टू। ओके, तो कौन सी ख्वाहिशें आपके अंदर यहाँ पर पड़ रही हैं? Thank you universe, thank you so much, thank you, thank you, thank you so much. और आपकी जो प्रेयर, जो प्रेयर करते हो, प्रार्थना करते हो, वो जैसे आपकी पूरी भी होती हैं या होने वाली हैं। मुझे कुछ मैसेज यहाँ पर ऐसे भी मिल रहे हैं, ठीक है। हम्म, सेवन ऑफ सॉर्ड्स। आपने पाइल नंबर टू, आपकी आ, क्या आपके अंदर कौन सी ख्वाहिशें हैं जो पल रही हैं आपके अंदर? पाइल नंबर टू, यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपकी ख्वाहिशें, आपको शायद इस बात का एक आ, इस किसी बात का डर है या भय है शायद आपके दिलो दिमाग में कि आप किसी चीज़ से शायद आप भागने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है, या मतलब कोई चीज़ें ऐसी हैं जो आपका पीछा कर रही हैं। यहाँ पर कुछ है शायद आपके दिलो दिमाग में कुछ डर है, जो भय है आपके, ठीक है। तो एक जैसे बहुत कुछ चीज़ों को हम जैसे आगे की तरफ तो हम आ, जाते हैं, जैसे हम अपनी बहुत कुछ चीज़ों को तो समेट लेते हैं, है ना, आ, समेटते हैं, बहुत कुछ जानते भी हैं, समझते भी हैं और समेटते हुए हम आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ते भी और बहुत स्पीड से जाते भी हैं। लेकिन कभी-कभी क्या हो जाता है ना पाइल नंबर टू आपके साथ कि आप है ना, आपकी आपके अंदर कौन सी विश और सॉरी आपके अंदर कौन सी ख्वाहिशें पल रही हैं यहाँ पर, आ, आपके अंदर में पॉजिटिविटी तो मैं बहुत देख रही हूँ, ठीक है, और बहुत ज़्यादा आपके अंदर क्रिएटिविटी भी है, बहुत माइंड भी शार्प है आपका, लेकिन कहीं ना कहीं शायद एक चीज़ आप मिस कर रहे हो, आपको अपने ऊपर विश्वास नहीं कर पा रहे हो आप, ओके, कि आप मतलब जो आप कर रहे हो, ठीक है, या जो कुछ भी आपको मिल रहा है, ठीक है, वो किस वजह से आपको मिल रहा है। सॉरी मेरी रीडिंग थोड़ी डीपली जाती है, वो किस वजह से मिल रहा है, क्या वो पीछे के कारण जो रहे हैं उसकी वजह से मिल रहा है, या जो आपने मतलब आपने करा, एक कहते हैं ना कर्म किया, उसकी वजह से आपको यहाँ पर मिल रहा है। तो कुछ चीज़ों में आप शायद एक कन्फ्यूज़न है आपके अंदर, एक डर है, एक भय है, जो आपको शायद ये बिलीव करने में और ये सोचने पे मजबूर कर देता है कि हाँ, आपकी जो विश है, जो प्रार्थना है, ठीक है, वो ईश्वर तक पहुँच भी रही है कि नहीं पहुँच रही है। आप विश्वास करो, पाइल नंबर टू, आप विश्वास करो, ठीक है, कि आप, पहली बात तो ये है कि जब आप अपने ऊपर विश्वास करने लग जाओगे ना, तब यहाँ पर सब कुछ ठीक हो जाएगा, ठीक है। विश्वास करो कि आपकी जो भी प्रेयर है, प्रार्थना है यहाँ पर, उसका वो आप ही की वजह से पूरी हो रही है, किसी और रीज़न से पूरी नहीं हो रही है यहाँ पर। आप सिर्फ पास्ट में क्या हुआ है, कैसे हुआ है, उसकी तरफ वहाँ पर ध्यान मत दो। आपको जो भी अभी इस सिचुएशन में मिल रहा है, ठीक है, जो भी अभी, जो भी प्रेजेंट में आपके पास है, उसको लेकर आप आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ो, ठीक है। आपका, जैसे कहते हैं ना कि आपका माइंड, आपका, आपका दिमाग है ना, आपको थोड़ा सा वहाँ पर आपको बैलेंस यहाँ पर बनाने की ज़रूरत है। क्या ख्वाब आपके अंदर पल रहे हैं, पल तो बहुत कुछ रहा है आपके अंदर, ठीक है, और उसे आप सच भी कर रहे हो, लेकिन विश्वास आप करो थोड़ा सा यहाँ पर। ये गाइडलाइंस आपके लिए निकल रही है कि आप जो कुछ भी कर रहे हो ना, अ, शायद उसके ऊपर थोड़ा सा विश्वास आपका डगमगा रहा है, ठीक है, अ, तो उसे आप जैसे कहते हैं ना कि उस चीज़ को आप विश्वास में बदल दो, फिर देखो आपके अपने अंदर खुद के दिमाग में कितने चेंजेस होने लगते हैं। किंग ऑफ कप्स, मैंने बोला ना कि जो कुछ भी मिल रहा है आपको यहाँ पर, आपको ये मत सोचो आपके, अ, आपको किसी की और वजह से मिल रहा है या किसी और कारण से यहाँ पर मिल रहा है, नहीं, वो सिर्फ आप ही के कर्मास की वजह से यहाँ पर मिल रहा है। क्यों मिल रहा है? क्योंकि आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो। पास्ट में डेफिनेटली कुछ ऐसा हुआ है आपके साथ जहाँ पर आपके साथ बहुत चीटिंग हुई है, धोखा हुआ है, बहुत माइंड गेम खेला है लोगों ने आपके साथ यहाँ पर। लेकिन विश्वास करो आप अपने ऊपर, ठीक है, कि आप जो कुछ भी आपने, अ, मिल रहा है आपको अभी आपके थ्रू, वो आप ही की वजह से यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। अ, क्यों? क्योंकि आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो, बहुत ज़्यादा प्योर हो, बहुत आपके अंदर करुणा है, दया है, प्रेम है यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर आप अपनी ऊर्जा के ऊपर यहाँ पर विश्वास करो। आपकी विश, ठीक है, आपकी विश और आपकी प्रेयर है ना, क्यों पूरी होती, क्यों कंप्लीट होती? क्योंकि आप बहुत प्योर हार्टेड पर्सन हो, बहुत दयालु किस्म के इंसान हो, बहुत करुणा है, बहुत प्रेम है आपके अंदर यहाँ पर, ठीक है। और जब एक ऐसी सोल जब प्रेयर करती है, प्रार्थना करती है, तो वो डेफिनेटली मतलब आ, उसकी उसकी विश ज़रूर पूरी होती है। तो आपके अंदर क्या पल रहा है, ठीक है? पलने की बात तो ऐसी है कि मैं फिर यहाँ पर यही बोलूँगी कि आपके अंदर आपकी जो प्रेम है, करुणा है, भक्ति है, वो पल रही है आपके अंदर। लेकिन बस थोड़ा सा एक आप अपने ऊपर विश्वास, देखो जब हम बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं ना, हम किसी के बारे में गलत नहीं सोचते हैं, हम गलत विचार भी नहीं लाते, लेकिन जब हमारे साथ गलत हो जाता है तो फिर वो दिमाग के, हमारे दिमाग में चलती रहती कि फिर से वही सब चीज़ें तो नहीं हो जाए हमारे साथ, ठीक है? तो ये कुछ यहाँ से थोड़ा सा आप अपने आप को बैलेंस करने की कोशिश करो और सिर्फ आप अपने ऊपर विश्वास करो और आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ो। जो पास्ट में हुआ है वो दोबारा आपके साथ नहीं होने का यहाँ पर, ठीक है? Okay, king of swords, pile number two, क्या कौन सा ख्वाब आपके अंदर यहाँ पर पल रहा है? यहाँ पर देखो मैं एक बात बताऊँ, बहुत कुछ चीज़ों को आप खुद भी यहाँ पर क्लियर करना चाहते हो, क्योंकि आप देखो जो जिसके अंदर दया होती, करुणा होती, वो स्पिरिचुअल भी बहुत होता है, बहुत आध्यात्मिक भी होता है। जिसके अंदर जितनी करुणा है, दया है, वो उतना वो उतना प्योर भी है, उतना आध्यात्मिक भी है और उतना क्लियरिटी भी रखता है अपने खुद के प्रति यहाँ पर, ठीक है? तो आपके अंदर क्या पल रहा है, आप कहीं ना कहीं इस सिचुएशन से भी आप निकलना चाहते हो, ठीक है? इस सिचुएशन को भी आप क्लियर करना चाहते हो, क्योंकि ये चीज़ें भी आपके साथ में ये भी पल रही हैं आपके। जहाँ एक डर भय बैठा हुआ है ना आपके अंदर, ठीक है, वहाँ पर आपके अंदर क्लियरिटी भी बैठी हुई है, ठीक है, सच्चाई भी बैठी हुई है, ठीक है। तो उसे इग्नोर मत करो यहाँ पर। आप चाहो तो दो मिनट में आपकी, आप अपनी हर जो भी सिचुएशन बनी हो उस चीज़ से आप बाहर निकल सकते हो। ओके, पाइल नंबर टू, यहाँ पर देखो आपके अंदर क्या पल रहा है, आपके अंदर एक सच्चाई भी पल रही है। आप कभी किसी के साथ गलत नहीं कर सकते, तो विश्वास करो, ठीक है, कि ईश्वर भी आपके साथ कभी गलत नहीं होने देगा, क्योंकि आप, आपके अंदर प्रेम है, सच्चाई है, ठीक है, एक प्रेम खुद बैठा हुआ है, भगवान खुद बैठे हुए हैं आपके अंदर यहाँ पर। क्योंकि ये किंग ऑफ सॉर्ड्स, ये बहुत, ये कार्ड्स बहुत आध्यात्मिक स्पिरिचुअल होता है ये, ठीक है। बहुत आप बहुत क्लियरिटी हर चीज़ में, जैसे एक क्लियर रखना, अपने थॉट्स को क्लियर रखना, अपनी विजन को क्लियर रखना, अपने विचारों को क्लियर रखना, ठीक है ना, अपनी सिचुएशन को क्लियर रखना, ये उस चीज़ को बताता है यहाँ पर। ओके, यहाँ पर आपके आपके मैं एक बात बताऊं, अभी तक आपकी आप किसी भी चीज़ को आप शायद अपने अंदर से निकाल नहीं पा रहे थे, तो वो निकालोगे अब यहाँ पर। क्या पल रहा है आपके अंदर, अब पलने की बात यहाँ पर आ रही है, तो अब आपके जैसे आपके विचार, जो उच्च विचार होते, सच में एक जो करुणा भरी हुई है आपके अंदर, प्रेयर प्रार्थना के रूप में जो आ रहा है वो बड़ा हो रहा है अब यहाँ पर। पहले क्या थे आप यहाँ पर कि आप पीछे की चीज़ों को शायद आप, आप आगे तो जाते थे, पीछे नहीं छोड़ पाते, जिसकी वजह से आप अपनी सच्चाई, अपनी करुणा प्रेयर से नहीं जुड़ पा रहे थे, ठीक है। और पल यहाँ पे यही रहा था, जो अब ये जन्म क्या ले रहा है आपकी आध्यात्मिक जर्नी में, आपकी Spiritual Journey में आपकी क्लियरिटी यहाँ पर जन्म देने वाली, आपका प्रेम यहाँ पर जन्म देने वाला है, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो, लेकिन इमोशनल के साथ साथ आप बहुत ज़्यादा अब मेंटली स्ट्रांग भी रहोगे, ठीक है। Death, yes, transformation. Pile number two, एक आपके अंदर क्या पल रहा है, कौन सा ख्वाब आपके अंदर यहाँ पर पल रहा है कि आप कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं मैं एक बात बताऊं पाइल नंबर टू कि आप अपने आप को बदलने में लगे हुए हो, एक बदलने में लगे हुए हो कि आपको जैसे एक बहुत बड़े मेजर बदलाव की यहाँ पर ज़रूरत है, ठीक है। जो आपके साथ कोई आपकी भावनाओं के साथ ना खेले, आपके साथ चीटिंग ना करे, धोखा ना करे, ठीक है। और आप अगर कोई पास्ट में हुआ भी है तो उसे आप इजीली क्लियर कर सको, लेकिन ये इतनी इजीली होता नहीं है पाइल नंबर टू। इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, हार्डवर्क करना पड़ता है, हमें पीछे ना देखते हुए आगे की तरफ यहाँ पर देखना पड़ता है, अपने माइंड सोल के ऊपर इनर वर्क, शेडो वर्क यहाँ पर करना पड़ता है। तब हम इस सिचुएशन में डेथ की स्थिति में आते हैं, तब वह हमारे अंदर एक मेजर चेंज यहाँ पर होता है। जो आपके अंदर एक ख्वाब पल रहा था ना पाइल नंबर टू, वो आपकी, आपकी खुद की प्रेयर, प्रार्थना और विश के थ्रू ही पल रहा था वो, ठीक है। और जिसके थ्रू यहाँ पर आपके अंदर बहुत सारे चेंजेस हुए, परिवर्तन हुए, ताकि आप आपके साथ कोई खिलवाड़ ना करे और मेंटली आप स्ट्रांग हो सको, वो ताकि आप अब यहाँ पर किसी से, किसी के आगे झुको नहीं, बल्कि सब आपके सामने यहाँ पर झुके, ठीक है। एक बहुत बड़ा मेजर बदलाव है आपकी लाइफ में यहाँ पर, ओके। जहाँ पर आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि एक ऐसा मेजर बदलाव है कि आप है ना अपने आप को टोटली यहाँ पर बदल रहे हो, टोटली बदल रहे हो आप यहाँ पर, ओके। यहाँ पर पहले हर सिचुएशन से मुझे ऐसा लग रहा है ना कि भागने की आप कोशिश करते थे, जल्दबाजी है ना बहुत, लेकिन आपकी सोल के अंदर एक पेशेंस बहुत था पाइल नंबर टू, जो मैंने यहाँ पर भी बताया, पेशेंस बहुत, लेकिन आपका दिमाग क्या था वो, वो अजीब से ही घोड़े तोड़ाता था, जहाँ पर आपकी, आप पूरा इनबैलेंस हो जाते थे। लेकिन यहाँ पर आपकी विश और आपकी प्रार्थना की यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है।
आपने अपने आप के अंदर बहुत बदलाव किए और ये हुआ है आपके जैसे, और वही पल रहा था आपके अंदर और इसी के बदले आपके चेंजेस हुए हैं यहाँ पर। ओके, ये मैं देख रही हूँ। एंड कभी-कभी क्या होता है ना कि हमें पता ही नहीं चल देता, हम ऐसा काम कर देते हैं और उसके, उसकी वजह से हमारी पूरी लाइफ चेंज हो जाती है। ठीक है, डिवाइन हीलिंग, यस, ये जैसे आपको एक, एक ट्रांसफॉर्मेशन, एक चेंज के बदलाव की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी कि जहाँ पर आप अपने दिमाग को बैलेंस कर सको, ठीक है, जैसे उसे संतुलित यहाँ पर कर सको, आगे की तरफ यहाँ पर देखो और आप अपने दिमाग के दौड़े ना दौड़ाकर अपने ऊपर विश्वास यहाँ पर करो। आपके लिए बोला जा रहा है कि आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव, आपको कहीं ना कहीं जैसा कुछ हुआ है, डेफिनेटली हुआ है आपके साथ, जहाँ पर आपको हीलिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। तो आपकी प्रेयर, प्रार्थना जैसे आपकी ईश्वर तक पहुँचती ज़रूर है, पाइल नंबर टू। तो आपको जैसे आपके डिवाइन का सपोर्ट आपके ऊपर बहुत ज़्यादा है, एंजल्स आपके इर्द गिर्द बहुत ज़्यादा रहते हैं और उन्होंने आपको हील भी किया है। ओके, पाइल नंबर टू, और कौन सा ख्वाब आपके अंदर यहाँ पर पल रहा है? यहाँ पर आप, आप देखोगे कि आप अपनी एक अलग सी ऊर्जा को यहाँ पर महसूस करोगे। ओके, एक जैसे आप अपने आप को आ, मतलब एक ऐसा महसूस करोगे कि आपके अंदर बहुत हीलिंग, एक पेशेंस है, एक धैर्य है, एक ऐसा, एक ऐसा शांत स्वभाव को आप महसूस करोगे, जो कहते हैं ना कि साधु संत वाले जो विचार होते हैं, जिनकी ऊर्जा होती है, बहुत पेशेंस होता है जिसके अंदर, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा क्लैरिटी होती है, बैलेंस बनाकर रखते हैं वो अपने अंदर, बहुत ज़्यादा करुणा होती है, प्रेम होती है जिसके अंदर होता है, ठीक है। तो ये जन्म ले रहा है आपके अंदर से। ओके, सोल एक्सपीरियंस, आपकी सोल की ग्रोथ हो रही है यहाँ पर, क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन, माइंड बॉडी सोल का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है यहाँ पर आपके अंदर, और वो है आपके प्रेयर पर, और वो जन्म क्या ले रहा है आपका जन्म, जैसे आपकी सोल का फिर से यहाँ पर जन्म हो रहा है, ठीक है। आपका सबकॉन्शियस माइंड, जैसे कहते हैं ना कि आपका आ, आपके अंदर से एक डर और एक भय निकाला जा रहा है, ठीक है, जिसकी वजह, एक डर और भय की वजह से शायद आप भागते थे, हर सिचुएशन से भागते थे, लेकिन अब भाग नहीं रहे हो। एक पेशेंस देख रही हूँ मैं, आपके धैर्य देख रही हूँ, एक स्वभाव में एक शांति को महसूस कर रही हूँ, और आपकी सोल की एक नई जर्नी को मैं यहाँ पर देख रही हूँ, जिसमें आप अपने सबकॉन्शियस माइंड की सुन रहे हो। पहले सबकॉन्शियस माइंड की सुनने का तो सवाल ही नहीं उठता था, अब आप अपने सबकॉन्शियस माइंड के साथ जुड़कर उसको और वो और फैल रही हैं, ठीक है, आपके विचार और फैलते हुए मुझे यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, और प्लस आप उन्हें सुन भी रहे हो, उनसे कनेक्ट भी हो रहे हो। यहाँ पर आपके लिए बोला जा रहा है कि आपका जो सबकॉन्शियस माइंड है ना, वो बहुत सारी ऊर्जाओं से टकरा रहा है, ठीक है। जैसे इस अर्थ पर बहुत कुछ होता है तो आपका सबकॉन्शियस माइंड हर चीज़ को रीड भी कर सकता है, ठीक है। हर चीज़ जैसे आपका आपका माइंड की जो पावर है ना, जैसे वो पावर आपकी बढ़ने वाली है और ये जन्म आपके अंदर से हो रहा है, ओके। एक बहुत कुछ चीज़ें हैं जो आपको महसूस यहाँ पर करोगे, लव एंड पीस, यस, जो मैं बोल रही हूँ ना आपको, आपके अंदर एक पीस आ रहा है, एक शांति आ रही है, ठीक है। और आपकी जो आपका जो सबकॉन्शियस माइंड से आप कलेक्ट नहीं हो पा रहे थे अभी तक, ठीक है, तो उसके लिए आपकी हीलिंग यहाँ पर आ रही है और एक पीस को आप महसूस करोगे कि ट्रांसफॉर्मेशन है, एक क्या पल रहा है आपके अंदर, पल इन्हें यहाँ पर यही रहा है, एक प्रेम पल रहा है आपके अंदर, एक शांति, एक करुणा, एक दया पल रही है आपके अंदर, ओके। जो एक अब ये इसका जन्म होने वाला है, my God, इस चीज को आप देखोगे, ओके। यहाँ पर मैं टोटली जैसे माइंड का ही देख रही हूँ, यहाँ पर दिमाग हमारा भाई पता नहीं कहाँ से कहाँ दौड़ा देता है, दिमाग ही हमें डर से निकाल देता है, दिमाग ही हमें हमारे अंदर डर को घुसा देता है, ठीक है। जिसका दिमाग सही है ना बस, और जो अपनी माइंड की पावर को, शक्ति को, उसकी स्ट्रेंथ को समझ गया, मतलब उसने दुनिया को जीत लिया, उसने अपने आप को बदल दिया, ठीक है। एक टाइम पर आप शायद बहुत आ, हर चीज़ को जैसे मतलब ऐसा सोचते थे कि भागना, हर सिचुएशन से भागना, लेकिन ये भाग नहीं रहे हो अब आप। एंजल्स भी यहाँ पर आपको बोल रहे हैं कि आपके अंदर क्या पल रहा है, आपके अंदर अबंडेंस पल रही है यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर अब आप ये देखोगे कि अब आपकी रास्ते में कोई भी ब्लॉकेज नहीं है, ठीक है। आपकी खुशियों में कोई भी ब्लॉकेज यहाँ पर नहीं है। आपके सोल मिशन में आपकी जो सोल की जर्नी हो रही है जिसमें करुणा, दया, प्रेम, धैर्य है, उसमें कोई भी ब्लॉकेज यहाँ पर नहीं है। उसमें अबंडेंस को आप देख रहे हो, आपकी जो खुशी है उसको आप यहाँ पर देख रहे हो, okay. And angel of strength, एक स्ट्रेंथ, दिमाग की पावर, दिमाग की शक्ति यहाँ पर आपके अंदर आ रही है, ओके। एक क्या पल रहा है आपके अंदर, पल तो बहुत कुछ रहा था और ये एक ऐसा जैसे भीतरी भीतरी तरीके से पल रहा था, ठीक है। वॉकिंग अवे, यहाँ पर किसी सिचुएशन से आपको निकलना था, ठीक है। पहले आप भागते थे, उसे सॉल्व करने की कोशिश नहीं करते थे, उसे हील करने की कोशिश नहीं करते थे, लेकिन यहाँ पर अब आप हील भी कर रहे हो और सिचुएशन से निकलने की कोशिश भी कर रहे हो, ओके। एंड एप्रिसिएशन, यस, जब हम अपने अंदर इतना ज़बरदस्त बदलाव करते हैं, इतना अपने ऊपर काम करते हैं, अपने आप को हील करते हैं, जैसे कहते हैं ना कि भटके हुए को एक एक मंजिल मिल जाती है, एक रास्ता मिल जाता है, एक मुकाम मिल जाता है, एक शांति मिल जाती है, लव मिल जाता है, तो उससे क्या मिलता है? एप्रिसिएशन यहाँ पर मिलता है। एक बहुत बड़े ट्रांसफॉर्मेशन से आप गुजरे हो और वहाँ पर आपको जैसे आपके अंदर क्या पल रहा, अब क्या मिलने वाला, क्या जन्म ले रहा है आपके अंदर से, एप्रिसिएशन इस बात की आपको लेकर, मतलब यहाँ पर आपको बहुत सारी आपको यहाँ पर आपको जैसे कहते हैं एप्रिसिएशन मिलेगा, ठीक है, क्योंकि बहुत बड़ा काम है खुद अपने आप में। यहाँ पर आपको बहुत अलग ही नाम से पुकारा जाएगा, एक अलग ही आ, अलग ही पर्सनैलिटी के रूप में आप आ, यहाँ पे जाने जाओगे, ओके। एंड यहाँ पर आपको बहुत एप्रिसिएशन भी मिलेगा, क्योंकि वो जैसे आपकी लव, आपकी पीस और आपकी धैर्य और आपकी स्ट्रेंथ और एक बहुत बड़ा ट्रांसफर, ये उसके लिए एप्रिसिएशन है जो पल रहा है आपके अंदर। द थिंकिंग मैन, यस, जो बहुत ज़्यादा सोच विचार है ना, वो वहाँ से एक जो आप बहुत किसी बारे में आप सोचते थे, लेकिन यहाँ पर एक शांति है आपके अंदर, ठीक है। आप एप्री मतलब एप्रिसिएशन कहाँ मिलेगा कि पहले आप शायद अपने आप को आ, किसी ऐसी चीज़ों में अपने लगा कर रखते थे कि जहाँ पर आपको वहाँ से निकलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था और ये इतना आसान नहीं था, तो वहाँ से आपको एप्रिसिएशन भी मिल रहा है। The sun, yes, pile number one, यहाँ पर क्या पल रहा है आपके अंदर और वो क्या जन्म ले रहा है। जन्म तो आपका जैसे फिर से एक नया जन्म हो रहा है। मैं क्या क्या बोलूँ अब यहाँ पर पाइल नंबर टू, आपका सबकॉन्शियस माइंड की पावर को देखोगे आप, अपने प्रेम को देखोगे, करुणा को देखोगे, अपनी हीलिंग को यहाँ पर देखोगे, एप्रिसिएशन मिल रहा है यहाँ पर जो पल रहा था आपके अंदर। जन्म खुद का खुद का जन्म हो रहा है यहाँ पर, एक आपकी एक नई जर्नी की शुरुआत हो रही है यहाँ पर। खुद का जन्म मतलब नए विचार, नई करुणा, नई सोच, नई शांति को लेकर आप यहाँ पर अपनी ज़िंदगी की नई शुरुआत यहाँ पर कर रहे हो, ठीक है, जिसमें आप खुद को भी प्रेम कर रहे हो, दूसरों के साथ भी आप प्रेम करते हो मुझे यहाँ नज़र आ रहे हो, ठीक है। यहाँ पर आपके सन सन का जैसे आपके ऊपर पहले आ, सन की ब्लेसिंग्स नहीं थी, है ना, यहाँ पर अब आपके ऊपर सन की भी ब्लेसिंग्स है, सूर्य देवता का प्रकाश अब आपके ऊपर यहाँ पर पड़ रहा है, ओके। एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है।
ठीक है, आप यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है ना अब आ, सबके सामने आ रहे हो, प्रकाश में आ रहे हो, लाइट में आ रहे हो। अब आप यहाँ पर एक वो अलग ही रूप निखर कर आ रहा है सबके सामने, एक दूसरा रूप है जो आपका, जो अभी तक हिडन था, जो आपकी सच्चाई थी वो शायद खिल के बाहर नहीं आ रही थी, तो वो निखर कर बाहर आ रही है अब आपकी यहाँ पर। ओके, क्या पल रहा था आपके अंदर? पल यहाँ पर यही रहा था कि आप अपनी प्रेयर और प्रार्थना से आप अपने आप को बदलना चाहते थे, ठीक है, और वो बदल भी रहे हो और वो धीरे धीरे वो बड़ी हुई हैं चीज़ें आपकी। और अब यहाँ पर जन्म जैसे आप खुद अपने आप को एक नए सिरे से ज़िंदगी की एक नई शुरुआत करने के लिए निकल रहे हो। ओके, एप्रिसिएशन भी है जिसमें आपको बहुत बहुत आपको बधाइयाँ मिलेंगी इस बात को लेकर फ्यूचर में। ठीक है, पाइल नंबर टू, तो पाइल नंबर टू में इस रीडिंग को यहीं पे क्लोज करती हूँ। आई होप आपसे रेजोनेट हो, अगर होती है तो please please like comment subscribe and thank you, thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव।